नमस्कार साथियों, कोविड के इस वैश्विक संकट के दौर में यूँ तो अखिल विश्व गायत्री परिवार विविध रूपों में जन जन की सेवा कर रहा है, साथ ही Dev Sanskriti Vishwavidyalaya भी अनेकानेक रूपों में अपने स्तर पर पीड़ित मानवता की सेवा के विभिन्न प्रयत्न कर रहा है। इसी क्रम में टेक्नोलॉजी के माध्यम से, तकनीकी के माध्यम से कैसे हम इस विषम दौर में विषम मनस्थिति से जूझ रहे लोगों को कुछ सकारात्मक, सृजनात्मक, रचनात्मक संदेश दे पाएँ, इस उद्देश्य से Dev Sanskriti Vishwavidyalaya के प्रतिकुलपति आदरणीय डॉक्टर चिन्मय पांड्या जी की पहल पर Sanskriti Sandesh कार्यक्रम शुरू हुआ है। और इस क्रम में मैं आपके साथ department of computer science Dev Sanskriti Vishwavidyalaya से गोपाल कृष्ण शर्मा आपका फिर से स्वागत करता हूँ। साथियों, ये जो दौर चल रहा है, इस दौर ने हम सभी को कुछ चीज़ें सिखाई हैं और मैं बहुत ही जल्द आपसे ऐसी ही कुछ मूल बिंदुओं पे बात करूंगा जिस पे कि यदि कुछ अपने जीवन में करने की कोशिश हमने की है और जिसे आप भी कर सकते हैं, आप भी समझ सकते हैं, कुछ ऐसे पांच बिंदु मैं आपसे आज साझा करने जा रहा हूँ। सबसे पहला बिंदु, इम्यूनिटी। मेरे ख्याल से इस समय में और विगत एक वर्ष और उससे ज़्यादा के दौर में सबसे ज़्यादा यदि महत्वपूर्ण रूप से समझा है तो वह है स्वास्थ्य। बचपन से हमें कहा भी जाता था कि health is wealth, health is wealth, स्वास्थ्य ही धन है। लेकिन इस बात को समझने में शायद बहुत समय लग जाता था, लेकिन आज के समय में ऐसा लगता है कि प्रकृति ने सभी लोगों को एक क्लासरूम में बिठा करके यह बात उनके सिलेबस में कंपलसरी, उनके प्रैक्टिकल में डाल दिया है कि समझिए आप, स्वास्थ्य ही असली धन है, स्वास्थ्य ही असली धन है। परम पूज्य गुरुदेव ने कहा कि जीवन का अर्थ है समय, और जो जीवन से प्यार करते हैं वो इसे आलस्य में न गंवाएं, यानी, अ, लाइफ इज टाइम। वहीं दूसरी ओर कहीं सुनने में आता था टाइम इज मनी। तो यानी इस दृष्टि से देखा जाए तो life is time, time is money, it means life is money, यानी जीवन ही धन है। क्योंकि जब तक जीवन है तब तक हम कहते हैं कि भाई जीवन है, जीवन है, और जब जीवन चला गया तो वहीं कहा जाता है निधन हो गया, इस इंसान का निधन हो गया। ये बातें हमने अपने परम श्रद्धेय डॉक्टर साहब की कक्षाओं से सीखी है, जानी है, समझी है कि जीवन धन है, जीवन चला गया तो इंसान का निधन है। और अगर इसी दृष्टि से देखा जाए कि जीवन है, समय है, तो स्वास्थ्य भी धन है, क्योंकि स्वस्थ है, जीवन है तो धन है और उस धन की कीमत है। तो साथियों, स्वास्थ्य, समय और जीवन, इन तीनों के बीच में आज समय है कि हम किसी भी तरह अपने टाइम को, अपने क्वालिटी टाइम को हम किसी भी रूप में हैं, हो सकता है हम उन स्टेट्स में हों जहाँ लॉकडाउन है, जहाँ कर्फ्यू लगा हुआ है, हम अपने घरों में हैं, अपने परिवार के बीच में हैं। परिस्थितियाँ पिछले वर्ष जो थी वहाँ तो इंसान क्या करता था कि चलो भाई आज हम कुछ खाने में नया ट्राई करते हैं, चलो आज हम कुछ अपनी हॉबीज़ पूरी करते हैं। वो समय भी था, लोगों ने कुछ किया, लेकिन आज की बदली हुई परिस्थितियों में मन, मनस्थिति इंसान की बहुत कमज़ोर है, क्योंकि जिस तरह की घटनाएं इस सेकेंड वेव में सुनाई देने को आ रही है, इंसान बहुत अंदर से घबराया हुआ है, भयाक्रांत है। पर ऐसी स्थिति में ही सबसे पहली बात जो मैंने आपको कही, इम्यूनिटी। इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बूस्ट करने के लिए एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि परिवार का किचन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है।
जैसे देश का प्रधानमंत्री, देश के मंत्री अपनी बैठक बुलाकर निर्णय लेते हैं, वैसे आपको अपने परिवार में लीड लेनी होगी और अपने परिवार के किचन में न्यूट्रिशन को ऐड करना होगा, अपने परिवार के किचन में भोजन में स्वाद के साथ स्वास्थ्य की महत्ता को बढ़ाना होगा। यानी इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए कौन-कौन से भोजन हितकारी हैं हमारी प्रकृति के हिसाब से, हमारे परिवार की प्रकृति के हिसाब से, हमें उस पर काम करना होगा साथियों। साथ ही साथ योग करना होगा, प्राणायाम करना होगा और योग प्राणायाम की गतिविधियों में कैसे हम अपने रेस्पिरेटरी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग कर सकें, रेस्पिरेटरी हाइजीन मेंटेन कर सकें। इस समय ने हमें बता दिया ना कि हमारे दो फेफड़े भी हैं, उनका भी हमें ख्याल रखना है। इस समय ने हमें बता दिया ना कि हमारी बॉडी के एक एक सेल को ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। भोजन कुछ भी हम कर लें, लेकिन अल्टीमेटली ऑक्सीजन है, यानी ये जो हवा है, ये जो हवा है, ये जो सूर्य की रोशनी है, ये जो आहार है जो हम ग्रहण करते हैं, इससे हमारा स्वास्थ्य बनता है साथियों। तो इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए, अपने जीवन रूपी धन को बचाने के लिए, अपने समय के क्वालिटी टाइम को स्वास्थ्य के लिए इन्वेस्ट करिए और यही समय है इस अभ्यास का। क्या करना है उसके लिए अगर आपने बस एक बार ठान ली तो आप भी बहुत कुछ जानते हैं क्या करना है, लेकिन सिलसिलेवार इस विषय को मन में बिठाना है। दूसरी बात, इम्यूनिटी जो है ना, इसको बहुत बड़े हिस्से में प्रभावित करती है हमारी साइको इम्यूनिटी, यानी हमारे विचार, हमारे विचार, हमारी भावनाएं। रिसर्चर्स कहती हैं साथियों कि यदि हमारे विचार में निगेटिविटी आती है, हमारे इमोशंस अगर निगेटिव होते हैं, तो वो निगेटिव इमोशंस जो है ना, हमारे शरीर के अंदर, आप ये समझो, ये हमारा जो ब्रेन है ना, ये ब्रेन और इससे कनेक्टेड बॉडी के सारे सिस्टम और उसमें भी एंडोक्राइन सिस्टम, यानी जो हार्मोन्स को सिक्रेट करता है डिफरेंट ऑर्गन्स में जहाँ हार्मोन्स जाते हैं, और उसमें भी हार्मोन्स में वो हार्मोन्स जो हैप्पी हार्मोन्स होते हैं, वो हार्मोन्स जो सैड हार्मोन्स होते हैं, वो हार्मोन्स जो बॉडी को पॉजिटिव रिएक्शन देते हैं, वो हार्मोन जो बॉडी को निगेटिव रिएक्शन देते हैं। इम्यूनिटी को बढ़ाइएगा तो उसके लिए साइको इम्यूनिटी पे ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। आप कितना बॉडी को मूव कर रहे हैं, कितना प्राणायाम कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर साइकोलॉजिकली डर, भय, आशंका अपने मन में अगर आप भरे जा रहे हैं, तरह तरह की न्यूज़, तरह तरह की खबरें, तरह तरह की चर्चाएं निगेटिविटी की ही किए जा रहे हैं, तो ये ध्यान रखिएगा, जो आंखों से आप देखते हैं, जो कानों से आप सुनते हैं, दिमाग उसी पे सोचता है और वैसे ही इमोशंस से रिलेटेड निगेटिव हार्मोन्स बॉडी के अंदर पहुंचाता है। तो आपकी बॉडी का इंटरनल सिस्टम एक समझ लीजिए केमिस्ट्री लैब है, और इस केमिस्ट्री लैब में अगर वो हार्मोन्स ज़्यादा सीक्रेट होंगे जो आपके बॉडी के अंदर निगेटिव रिएक्शंस पैदा करेंगे, तो आप ध्यान रखिए कि एक निगेटिव इमोशन आपके अंदर आपके ब्लड प्रेशर, आपके ब्लड सब्सटेंस, आपके रेस्पिरेटरी रेट, आपके हार्ट रेट, आपके पल्स रेट, आपके गैल्वेनिक स्किन रिस्पॉन्स और इसके साथ साथ ब्रेन वेव्स और बॉडी के डिफरेंट ऑर्गन्स पे बहुत निगेटिव इंपैक्ट करता है एक एक सिंगल क्वांटम ऑफ इमोशंस और थॉट्स और एनीथिंग। तो आप इस वक्त इम्यूनिटी पे काम कीजिए, साथ ही साथ अपनी साइको इम्यूनिटी बढ़ाइए। आपने अभी तक ध्यान दिया हो नहीं दिया हो, एक एक विचार जो आप देखेंगे, जो आप सुनेंगे, जिस पे आप सोचेंगे, आपके अंदर ही अंदर वो आपको खाएगा। यदि आपके अंदर ही अंदर ये तो आपको बढ़ाएगा। मनोबल बढ़ाने वाले विचारों को देखिए, मनोबल मजबूत करने वाले अभ्यासों को कीजिए। साइको इम्यूनिटी बढ़ानी है तो अच्छे विचारों को पढ़िए, अच्छे विचारों का चिंतन कीजिए, खुद से खुद को कहिए कि मैं स्वस्थ हूँ, मैं स्वस्थ हूँ, मेरे अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ रही है। आप इन विचारों को मन में लाएंगे तो इम्यूनिटी के साथ जो आप अभ्यास कर रहे हैं, साइको इम्यूनिटी भी आपकी बूस्ट होगी। और जब ये बूस्ट होगी साथियों, तो आप अपने स्तर पर स्वयं अपने आप को, अपने परिवार को और अपने आसपास के क्षेत्र को मजबूती से स्ट्रांगली डील कर पाएँगे। सिचुएशन एडवर्स आती है, लेकिन उन एडवर्स सिचुएशंस के बीच में भी हम क्या निगेटिव और पॉजिटिव इमोशंस में चुनते हैं, हम पे डिपेंड करता है। साथियों, ज़ाहिर सी बात है, जिसके ऊपर बीतती है वो जानता है। सचमुच जब एक दुखद स्थिति आती है तो आदमी का चेहरा रुआसा सा हो जाता है, उसके मन में आशंकाएँ घर करती हैं और ऐसी स्थितियों से बहुत सारे हमारे लोग गुजर रहे हैं। उनके प्रति संवेदनाएँ रखते हुए भी हम ये कहते हैं, अगर आपको और हमको उन स्थितियों परिस्थितियों में भी किसी की मदद करनी है ना, तो हमें सकारात्मकता अपनी सोच में रखनी होगी और अपने विचारों से खुद से खुद को ऑटो सजेशन दे के, खुद से खुद की सेल्फ टॉक करके, खुद से खुद में कुछ क्रिएटिव एंगेजमेंट्स करके, अच्छे विचारों को पढ़ के, सकारात्मक चिंतन को करके, अच्छी खबरों को देख के अपनी psycho immunity को बूस्ट करना है। पहला इम्यूनिटी को बढ़ाइए, दूसरा psycho immunity को बढ़ाइए और तीसरा, जब ये सब आपने कर लिया अपने और अपने परिवार के लिए, तब आप सेवा धर्म का निर्वहन कीजिए, मदद कीजिए, मदद को आगे आइए। आप ठीक हैं, आपका सब कुछ ठीक है, बहुत अच्छा है, लेकिन दुनिया में जो हाहाकार मच रहा है साथियों, इसमें हम कैसे लोगों की मदद कर सकते हैं? हमेशा ध्यान रखिएगा, लोगों की मदद करने के इतने तरीके हैं, इतने तरीके हैं कि आप ये मत सोचिएगा कि आपके पास पैसा नहीं है, आप कैसे शुरुआत करेंगे। आप बस अपने आप को सामने रखिए। टेक्नोलॉजी ने आज आपको ऐसा सशक्त माध्यम दिया है कि इन्फॉर्मेशन को सही वक्त पर सही तरीके से सही जगह पर पहुंचाकर आप किसी की न जाने कितनी मदद कर सकते हैं। आए दिन आप देखते हैं, अगर ऑथेंटिक सूचनाएँ आप तक आ रही है, किसी को प्लाज्मा चाहिए तो उसके लिए देश विदेश में कहीं भी फ़ोन करके जिस भी तरीके से कनेक्शंस डेवलप हों, आप टेक्नोलॉजी के माध्यम से लोगों की मदद करने के लिए व्यवस्थाएँ बनाने की कोशिश करिए। किसी को ऑक्सीमीटर चाहिए, किसी को ऑक्सीजन सिलेंडर चाहिए, किसी को भोजन चाहिए, किसी को किसी भी तरह की व्यवस्था और सुविधा चाहिए साथियों, टेक्नोलॉजी के माध्यम से हम इन्फॉर्मेशन का एक्सचेंज करके, ये समय है हमें मदद के लिए आगे आना होगा। हो सकता है फिजिकली जो अपने घर से बाहर निकल करके लोगों की मदद कर पाएँ, जो ऐसा कर रहे हैं हम उनको नमन करते हैं। लेकिन अगर ऐसे में आपको लगता है नहीं मुझे भय है, आशंका है कहीं मैं भी कुछ खतरे में ना आ जाऊं, मेरी पारिवारिक जिम्मेदारियां हैं, मैं ऐसा करूं, मैं ऐसा करूं, तो आप टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कीजिए, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कीजिए और टेक्नोलॉजी के माध्यम से लोगों की मदद कीजिए, क्योंकि ये समय है लोगों की मदद करने का। तो साथियों, अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाइए, अपनी psycho immunity को बढ़ाइए और इन दोनों के साथ साथ दूसरों की मदद करने के लिए आगे आइए। और एक चीज़ और, हो सकता है कि आपकी मदद के हाथ कहीं तक पहुँचें, कहीं तक ना पहुँचें, तो ऐसे में चौथी चीज़ है प्रार्थना। प्रार्थना कीजिए, दुआएं दीजिए लोगों को, आपका सब कुछ अच्छा है। ये वो समय है जब आदमी ये समझ सकता है कि सिर्फ मैं ठीक हूँ, मैं ठीक हूँ, मैं ठीक हूँ से नहीं चलेगा। ये वो समय है जब प्रकृति हमें ये सिखाने आई है कि अगर सब ठीक हैं तो हम ठीक हैं। क्या आपने इस बीच ये सीखा नहीं कि यदि आपके दूध वाले, आपके यहाँ सब्जी लाने वाले, आपके आसपास के हेल्थ वर्कर्स, आपका पड़ोसी या कोई भी, कोई भी एक संक्रमित होता है तो वो खतरा आपका भी होता है।
आपको ये पता नहीं कि दुनिया में कहीं से कहीं तक ये एक ऐसी लिंक है जिसने हमें बता दिया है कि हम एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। यानी सिर्फ मैं सही रहूँ इससे काम नहीं चलेगा। मेरी छोटी-छोटी ज़रूरतों के लिए मैंने जाने कितने लोगों पे डिपेंडेंट हूँ। जब मैं सोसाइटी में जाता हूँ, किसी वर्क प्लेस पे रहता हूँ, तो मेरे सबॉर्डिनेट्स का स्वस्थ रहना ज़रूरी है अगर मुझे स्वस्थ रहना है। मैं कहीं ट्रैवल कर रहा हूँ, अनजान लोगों के बीच भी हूँ, लेकिन उन अनजान लोगों का भी स्वस्थ रहना ज़रूरी है अगर मुझे स्वस्थ रहना है। मैं जन सुविधाओं को लेने जब जाता हूँ, मैं किसी भी तरह के हेल्थ के स्पेस में जाता हूँ, किसी भी तरह के राशन किराना स्टोर में जाता हूँ, वहाँ अगर मेरी बात आप तक पहुंच गई है तो हर इंसान का स्वस्थ रहना ज़रूरी है, क्योंकि संक्रमण किसी अनजाने के माध्यम से भी अगर आप तक आता है तो वो उस दूसरा और अपना पराया नहीं है। इस स्थिति में आपको प्रतिपल कामना ये नहीं करनी कि सिर्फ मैं स्वस्थ रहूं, मेरे अपने स्वस्थ रहें, सबके कल्याण की प्रार्थना कीजिए। इस ईश्वरीय शक्ति में, इस यूनिवर्स में कोई शक्ति है जो बिगड़ने चीज़ों को नहीं देगी। आपको प्रार्थना तो करनी है। आप घर में इस बीच एक वातावरण बनाइए, नियमित पूजा का क्रम एक बनाइए, सामूहिक साधना करेंगे, प्रार्थनाएं करेंगे, तो कम से कम आपके अंदर से एक पॉजिटिव वाइब्रेशन रेडिएट होगा जो आपके परिवार में सकारात्मक स्पेस देगा। घर में हो सके तो नियमित यज्ञ करने का वातावरण बनाइए। हमारे यहाँ यज्ञ kit A W G P store dot dot com पर उपलब्ध है, A W G P store dot com. ये यज्ञ किट जो है, ये क्या है, आप घर में कैसे सूक्ष्म रूप में हवन कर सकते हैं, आप इसके बारे में जानना है तो Shantikunj वीडियो YouTube channel पर जाइए, Shantikunj वीडियो YouTube channel पूरी प्रोसेस बताएगा। वैज्ञानिक तरीके से इसके बारे में और जानना है तो हमारे Dev Sanskriti Vishwavidyalaya की वेबसाइट पे आइए और सेंटर फॉर यज्ञ रिसर्च के माध्यम से जानिए। तो साथियों, कुल मिलाकर के प्रार्थना को जीवन का अंश बनाना है और यही समय है दुनिया को सिखाने का कि सबके कल्याण में ही हमारा कल्याण है, सबके कल्याण में ही हमारा कल्याण है। सबसे पहली बात, इम्यूनिटी को स्ट्रांग करना है। इम्यूनिटी को स्ट्रांग करने के लिए psycho immunity पे काम करना है। इम्यूनिटी और psycho immunity पे काम होता रहे और उसके साथ साथ हमें मदद के लिए आगे आना है, टेक्नोलॉजी को माध्यम बना के लोगों की मदद करनी है और साथ ही साथ जहाँ तक हमारी मदद पहुँच पाए या ना पहुँच पाए, प्रार्थनाओं की स्पीड बहुत तेज़ होती है साथियों। और ये मत सोचिए असर होगा नहीं होगा, आप दुआएँ कीजिए, आप दुआएँ कीजिए, आप प्रार्थनाएँ कीजिए। पुरुषार्थ अपनी जगह है, पुरुषार्थ भी करना है, लेकिन प्रार्थनाएं भी करनी है उन हेल्थ वर्कर्स के लिए, उन फ्रंटलाइन वर्कर्स के लिए, उन लोगों के लिए जो आगे बढ़ के लोगों की मदद कर रहे हैं। और मदद करने के लिए जितनी सशक्तता से हो सकते हैं अपना समय, श्रम, साधन, संसाधन जुटा दीजिए, क्योंकि मानवता बचेगी तो हम सब बचेंगे। और इसके साथ साथ साथियों, जो पांचवी चीज़ मैं आपसे कहना चाहूँगा अभी, वो ये है कि इस समय हो सके तो फेक न्यूज़, प्रोपेगेंडा से बचिए और अपनों को बचाइए। जी हाँ, ये पांचवी चीज़। सोशल मीडिया के माध्यम से न जाने किस किस तरह की खबरें, किस किस तरह की नकारात्मक खबरें, किस किस तरह के नकारात्मक विचार जो फैलाए जाते हैं, उन प्रोपेगेंडा से खुद को बचाइए, उन फेक न्यूज़ से खुद को बचाइए और उस जगह से कुछ अच्छा पढ़ने की कोशिश कीजिए, कुछ अच्छा समझने की कोशिश कीजिए। वही सोशल मीडिया है, वही टेक्नोलॉजी है। आप फेक न्यूज़ को पढ़ेंगे, फेक न्यूज़ को फैलाएंगे, प्रोपेगेंडा करेंगे, तरह तरह की बातें करेंगे, अरे डबल मास्क से ये हो रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड अंदर जा रही है, झूठी बातें, इधर उधर की बातें, ऑथेंटिक बातें, सरकार कुछ कह रही है, हेल्थ एजेंसियाँ कुछ कह रही हैं और लोग कुछ का कुछ फैला रहे हैं। ये समय नहीं है उस बहस में पढ़ने का, ये समय है अपनी समझदारी से ये काम करने का कि भाई हमें इस बहस में नहीं पढ़ना है और हमें कंस्ट्रक्टिवली उस रास्ते में चलना है जो हमारे लिए ज़रूरी है, और हम उस चीज़ को खुद करें एक, एक समझदार और जिम्मेदार नागरिक होने के नाते, और वही दूसरों को प्रेरित करें कि वही सोशल मीडिया है, वही सब कुछ है जहाँ से हम कंस्ट्रक्टिव कंटेंट लेकर के आएँ और जन जन को अवेयर करें अच्छाई के लिए। तो पहली चीज़ इम्यूनिटी, दूसरी psycho immunity, तीसरी मदद, चौथी प्रार्थना और पांचवी सोशल मीडिया पर नकारात्मक प्रोपेगेंडा और इन सब चीज़ों से, फेक न्यूज़ से बचें और अच्छी खबरों से जुड़ें, सकारात्मक देखें, सकारात्मक सोचें। अब इस बात को पूरी तरीके से कंक्लूड करने के साथ मैं कुछ मन की बात ये कहना चाहूँगा साथियों, रसगुल्ला आपने खूब खाया होगा, ये समय है हसगुल्ला खाने का। यानी कि घर परिवार में जब एक दूसरे के आसपास हैं, दुनिया में विषाद का माहौल है, मन दुखी है, लेकिन दुखी मन के बाद भी क्या प्रसन्न चित्त आप अपना नहीं करेंगे? ये ज़रूरी इसलिए है क्योंकि साइंटिफिकली अगर अपने आप को टेम्परामेंट को सही रखना है आपको, आपके घर में कोई अनहोनी हो रही है, ठीक है, आप मुस्कुराएंगे, आपको लगेगा दुनिया क्या कहेगी, आप मुस्कुराने का जेस्चर नहीं कर सकते तो कम से कम अंदर से आशावाद पैदा कीजिए, अंदर से वो पॉजिटिव हार्मोन्स पैदा कीजिए जो आपके अंदर के गैल्वेनिक स्किन रिस्पॉन्स, आपके ब्लड, ब्लड प्रेशर, आपका ब्लड सब्सटेंस, आपके रेस्पिरेटरी रेट, आपके ब्रेन वेव्स, आपकी पल्स रेट, आपके हार्ट रेट, सबको एक पॉजिटिव वे में मैनेज कर सके। क्योंकि एनाटॉमी फिजियोलॉजी अंदर की बिगड़ी ना साथियों तो सब गड़बड़ा जाएगा। व्यर्थ की खबरें, व्यर्थ की चिंताओं में अन्यथा चिंता को आप एक बात बताइए, बिना बात के दुखी हो जाते हैं, बिना बात के चिंतित हो जाते हैं, बिना बात के प्रसन्न नहीं रह सकते क्या? इन्हीं चीज़ों में संभावनाओं को नहीं खोज सकते क्या? मैं बार बार कह रहा हूँ, मेरी इस बात को सही कॉन्टेक्स्ट में लेने की ज़रूरत है। मैं ये नहीं कह रहा कि दुनिया दुखी है और आप खुश होइए, लेकिन एक मनस्थिति अपने अंदर ऐसी ऊर्जावान बनाइए कि आप अगर सिर्फ ऐसे भी करते हैं ना शीशे के सामने जाके, तो डार्विन्स फेशियल फीडबैक हाइपोथेसिस की थियरी ये कहती है कि सिर्फ इस कर्व को चेहरे पे डेवलप करने से, स्माइल का एक कर्व चेहरे पे अगर आप लाएंगे साथियों, तो ये कर्व आपके शरीर के अंदर एक सकारात्मक ऊर्जा को पैदा करता है। चेहरे की बत्तीस से ज़्यादा मसल्स रिलैक्स होती हैं, मेडुला ऑब्लंगाटा को संदेश देती हैं, ब्रेन आपकी एक पार्टी थ्रो करता है। Brain throws a party inside your body and you get a lot of energy and positive hormones inside you, और वो आपको पावर देगा खुद से इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने का, psycho immunity को स्ट्रॉन्ग करने का, दूसरों के लिए मदद करने का, दूसरों के लिए प्रार्थना करने का, नकारात्मक विचारों से बचने का, सकारात्मक फैलाने का माध्यम बनने का। और ये सब जब आप करेंगे ना साथियों, तो आपको कभी-कभी लगेगा कि हंसगुल्ले का सेवन कैसे करें। हंसगुल्ले का सेवन करने के लिए थोड़ा-थोड़ा चुटकुल्ला पढ़ लीजिए। ये, ये समय है, भूल क्यों गए, हंसना भूल क्यों गए? दर्द है, दुख है, ये भी नहीं रहेगा, ये भी एक दिन ख़त्म होगा, ये दिन भी चले जाएंगे। आपको हिम्मत रखना है, हौसला रखना है, सावधानी रखनी है, सतर्कता रखना है।
चुटकुल्ले का सेवन कीजिए, हंसगुल्ला खाइए, सावधानी सतर्कता रखिए और अपनी ज़िम्मेदारी लीजिए, अपनी परिवार की ज़िम्मेदारी लीजिए, क्योंकि परम पूज्य गुरुदेव ने कहा था व्यक्ति, परिवार, समाज, राष्ट्र। हम व्यक्तिगत रूप से अपनी इम्यूनिटी बढ़ाएँ, पारिवारिक रूप से सबकी इम्यूनिटी बढ़ाएँ, सबको स्वस्थ रखें, हम आसपास के समाज का बेहतर करें, देश का कल्याण होगा, विश्व का कल्याण होगा। तो साथियों, यही है Sanskriti Sandesh का एक हिस्सा जो हमने परम पूज्य गुरुदेव पंडित श्री राम शर्मा आचार्य जी के विचारों से सीखा, जो हमने Dev Sanskriti Vishwavidyalaya के कुलाधिपति डॉक्टर प्रणव पांड्या जी की गीता और ध्यान की कक्षाओं से सीखा। वो विशेष रूप से Shantikunj वीडियो YouTube channel पर आपके लिए उपलब्ध है और ये वो सब कुछ है जो Dev Sanskriti Vishwavidyalaya में हम जीते हैं, हम सीखते हैं और करने की कोशिश करते हैं। एक बार पुनः से मैं Dev Sanskriti Vishwavidyalaya के प्रतिकुलपति डॉक्टर चिन्मय पांड्या जी का हृदय से आभार करता हूँ, जो कि स्वयं प्रतिदिन पुकार रहे हैं जनता को, प्रेरित प्रेरित कर रहे हैं जन जन को, जो प्रतिदिन पुकार रहे हैं जन जन को, प्रेरित कर रहे हैं जन जन को, और उनकी प्रेरणा पा करके अनेकानेक लोग सेवा के प्रकल्पों में जिस गति से काम कर रहे थे और तेज़ी से कार्य कर रहे हैं, उनका मैं हृदय से धन्यवाद देता हूं, जो उन्होंने Sanskriti Sandesh के माध्यम से जन जन की सेवा का एक अवसर हमें प्रदान किया कि हम कैसे जन जन को वो मनोबल प्रदान करें, वो आत्मबल प्रदान करें। परम पूज्य गुरुदेव परम वंदनीय माता जी से प्रार्थना, गायत्री माता से प्रार्थना कि आप सब सुखी हों, निरोगी हों, सबका कल्याण हो और जब सब कुछ सभी के सुख की कामना, सभी के समृद्धि की कामना, सभी के कल्याण की कामना। नमस्कार, धन्यवाद।